किचन में मिक्सी का इस्तेमाल काफी common होता है मसालें पीसने से लेकर चटनी बनाने और रोज बर्रा की चीजों को ग्राइंड करने के लिए ज्यादतर लोग मिक्सी की मदद लेते हैं मिक्सी यूज करने से आपको कुकिंग में काफी help मिलती है डेली लाइफ में कुकिंग को आसान बनाने के लिए मिक्सर यूज करना काफी normal होता है ऐसे में जानकारी ना होने पर लोग किचन की सबी चीजों को पीसने के लिए मिक्सी का इस्तेमाल करते हैं अलागि कुछ चीजों को मिकसी में पीसने से आपका मिकसर खराब भी हो सकता है आईए जानते हैं कि किन चीजों को मिकसर में भूल कर भी नहीं पीसना चाहिए तो आपको बता दें साबुत मसालों को पीसने से बचें कुकिंग में मसालो का इस्तेमाल तो तभी करते हैं वही घाने में सुआत का तलका लगाने के लिए कुछ लोग मारकिट से साबुत मसाले खरीद लाते हैं मगर खड़े मसालो को मिक्सर में पीसने से आपकी मिक्सी खराब हो सकती है mixer के blender में फस सकती है इसलिए coffee beans को coffee grinder में पीसना ही बहतर रहता है इसके लावा थंडी चीजों को भी mixi में ना डाले शेक और smoothie बनाते समय कुछ लोग बर्फ और जमी हुई चीजों को भी mixi में डाल देते हैं जिससे mixer के blades और container खराब हो सकते हैं इसलिए बहुत थंडी और जमी हुई चीजों को mixer में पीसने की भूल भी बिल्कुल ना करें इसके लावा गरम चीजों को भी mixi से दूर रखें बहुत से लोग सरदी के मौसम में भी healthy रहने के लिए गरम चीजों का सेवन करते हैं वहीं कुछ लोग गरम चीजों को भी mixer में डाल कर पीसने लग जाते हैं मगर इससे दबाओ पढ़ने पर आपकी mixi भटने का खत्रा रहता है इसलिए गरम चीजों को ठंडा करने के बाद ही mixi में पीसना सेफ रहता है फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें